नान्यम गुणेभ्यः कर्तारम यदा दृष्टा अनुपश्यति गुणेभ्यश्च परम वेत्ति मद्भावम सो अधिगच्छति। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के चौदहवें अध्याय का उन्नीसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, नान्यम गुणेभ्यः कर्तारम, अर्थात नहीं गुणों के अन्य कोई करने वाला, यदा दृष्टा अनुपश्यति, अर्थात जब देखने वाला देखता है, गुणेभ्यश्च परम वेत्ति, अर्थात और गुणों के परे को जानकर मद्भावम सो अधिगच्छति, अर्थात मेरे भाव को वह जाता है। तो श्री कृष्ण यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण कथन बोल रहे हैं। वो यहाँ पे कहते हैं कि जब किसी व्यक्ति को ये ज्ञान होता है कि जगत में सभी कर्म इन गुणों के द्वारा ही होते हैं, तो वह इन गुणों के परे जाकर के अपने मूल स्वभाव को प्राप्त करता है। तो यहाँ पर हमें जो समझना है वह वास्तव में हमें भगवद गीता के चौथे अध्याय का जो संदेश है उसके संदर्भ में समझना होगा। तो भगवद गीता का जो चौथा अध्याय है वहाँ पर श्री कृष्ण ने कर्ता और अकर्ता का विचार प्रस्तुत किया। तो यदि हम उस विचार को पुनः एक बार स्मरण कर ले तो उसके द्वारा हम यहाँ पे समझ सकते हैं कि कैसे जो व्यक्ति है वह गुणों के परे जाकर के अपने स्वभाव को प्राप्त करने में सक्षम हो सकता है। तो चौथे अध्याय में हमने समझा था कि जब कोई भी कर्म किया जाता है तो वह जो कर्म होता है वह अपने आप में उतना महत्वपूर्ण नहीं होता, अपितु जो भावना उस कर्म के पीछे होती है, अर्थात जिस भावना से प्रेरित होकर के वह कर्म किया जाता है, वह भावना अधिक महत्वपूर्ण होती है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि यदि हम स्वयं को किसी भावना से जोड़ते हैं तो भले ही हम कोई कर्म ना करें तब भी वास्तव में हम कर्म कर रहे होते हैं। तो उदाहरण के लिए आप कल्पना कीजिए कि आपका एक मित्र है जो कि बहुत रोगग्रस्त हो चुका है और उसको रोगग्रस्त होने के होने से स्वस्थ होने के लिए आप मान लीजिए कि उसके लिए प्रार्थना करते हैं। तो वैसे तो आप चिकित्सक हैं नहीं, आप वास्तव में कुछ कर नहीं रहे हैं, किंतु उसकी रोग से उसे मुक्ति प्राप्त हो जाए उसके लिए केवल आप प्रार्थना कर रहे हैं। तो आप वास्तव में एक भावना से प्रार्थना कर रहे हैं, आप करुणा की भावना से प्रार्थना कर रहे हैं। तो क्योंकि आपने एक भावना से प्रार्थना की तो शारीरिक रूप से तो आपने कुछ नहीं किया, किंतु वास्तव में आपने तब भी कार्य किया। तो ये बात है जो कि हमें यहाँ पे समझनी है। यदि हम ये समझ लें तो फिर हम इस संदेश को यहाँ पे समझ सकते हैं कि भावना जो होती है वह महत्वपूर्ण होती है, जो कर्म होता है वह उतना महत्वपूर्ण नहीं होता। आप शारीरिक रूप से भले ही कोई भी कर्म ना करें, किंतु यदि आपके मन में एक भावना है तो आप वास्तव में कर्म कर रहे हैं। ऐसा क्यों होता है वास्तव में? तो इसको समझ लीजिए, आप ऐसा समझिए कि देखिए, जब हम कोई भी भावना अपने मन में रखते हैं तो वह भावना हमारे मन पर एक छाप छोड़ती है और वह जो छाप होती है उससे प्रेरित होकर के ही फिर हम अपने कर्मों को करते हैं। अर्थात भावना से जुड़ करके हमारा स्वभाव उत्पन्न होता है और उस स्वभाव के द्वारा फिर हम अपने कर्मों को करते हैं। तो जैसा हमारा स्वभाव होगा वैसी ही हमारी गति होगी। तो इस प्रकार से हम भावनाओं से जुड़ करके वास्तव में कर्मों को कर रहे होते हैं। तो दूसरे का कल्याण यदि हम चाहते हैं तो ये करुणा की भावना है। और आपने जब अपने मित्र के लिए ये प्रार्थना की कि उसके रोग ठीक हो जाएं, तो आपने करुणा की भावना के साथ में स्वयं को जोड़ा, और करुणा की भावना जो होती है वह सात्विक भावना है। तो इस प्रकार से आपने स्वयं को सात्विक भावना से जोड़ लिया, तो आपका जो स्वभाव होगा वह फिर सात्विक होता चला जाएगा, आपकी गति जो होगी वह सात्विक होती चली जाएगी, आप आगे सात्विक गुण से जुड़ते चले जाएंगे। तो पिछले अध्याय में हमने क्या समझा था? पिछले अध्याय में हम समझा हमने समझा था कि जो क्रियाएं होती हैं वह वास्तव में प्रकृति में होती हैं और पुरुष जो होता है वह केवल उन क्रियाओं का साक्षी मात्र होता है। तो अब हम ये तो जानते हैं कि हम वास्तव में पुरुष हैं, किंतु प्रकृति के साथ में जुड़ करके हम स्वयं को प्रकृति मानने की भूल करने लगते हैं और अपने शरीर से तादात्म्य कर लेते हैं। हम ये सोचते हैं कि हम हमारा शरीर है और हम कर्म कर रहे हैं। तो जो भी कामना हम करते हैं वह क्रिया जो होती है उसको जब हम करते हैं तो अपने मन में सोच करके करते हैं, किंतु वह जो क्रिया है वह वास्तव में प्रकृति ही कर रही है। आपने जब कामना की किसी के लिए तो आपने अपने मन में कामना की ना, तो वो जो कामना है वो आपके मन ने की, और मन जो है वह प्रकृति का भाव है। तो वास्तव में जो कामना है या जो कर्म है वह तो प्रकृति ने किया। आपने क्या किया? आपने केवल करुणा की भावना के साथ में स्वयं को जोड़ा, अर्थात आपने सात्विक गुण के साथ में स्वयं को जोड़ा। आपने वास्तव में कोई कर्म नहीं किया, आपने केवल गुण के साथ में स्वयं को जोड़ा और फिर आपके मन में जो है करुणा की भावना उत्पन्न होगी और प्रकृति ने आपके लिए कामना कर दी, तो प्रकृति ने आपके लिए कार्य कर दिया। तो ऐसी ही स्थिति हम सभी की है कि हम केवल गुणों के साथ में जुड़ते हैं और फिर जो कर्म होते हैं वह गुण स्वयं ही कर देते हैं। हम केवल करुणा की भावना अर्थात हम सत्व गुण से जुड़े और सत्व गुण से जुड़ करके सत्व गुण ने जो है करुणा की भावना उत्पन्न की और हमारे मन में अपने मित्र के प्रति करुणा की भावना उत्पन्न करके हमसे कर्म करा दिया, हमने उसके लिए प्रार्थना कर ली। तो जो व्यक्ति इस बात को समझ लेता है वह इन गुणों के परे जाने में सक्षम हो पाता है। वह फिर जान लेता है कि पुरुष जो होता है वह केवल गुणों के साथ में जुड़ता है और उसके जुड़ने से ये गुण जो होते हैं स्वयं ही कार्य कर देते हैं प्रकृति में। तो कार, कार्य करने वाले जो है प्रकृति में वह ये गुण है, जबकि पुरुष का जो कार्य है वह केवल इतना है कि वह इन गुणों के साथ में जुड़ता है। तो यदि पुरुष जो है वह इन गुणों के साथ में न जुड़े तो वह फिर अपने वास्तविक स्वरूप को प्राप्त कर लेगा, वह इन गुणों के परे चला जाएगा। जब इन गुणों से जुड़ता है केवल तभी ऐसा होता है कि वह अपने मूल स्वरूप को जान नहीं पाता और इन गुणों में फंस जाता है। यदि वह इन गुणों से ना जुड़े और स्वयं में स्थित रहे तो वह इन गुणों के परे जाने में सक्षम होगा। तो जो ये जान लेता है कि ये जो कर्म हो रहे हैं केवल प्रकृति में हो रहे हैं, इन गुणों के द्वारा हो रहे हैं, वह ही तो है जो कि इस बात को समझ पाएगा कि अरे मैं जब इन गुणों से जुड़ता हूँ तभी मुझसे कर्म हो रहे हैं। तो यही संदेश यहाँ पे श्री कृष्ण का है कि जो ये जान लेता है कि सभी क्रियाएं जो हैं वो गुणों द्वारा हो रही हैं, जबकि मैं वास्तव में कुछ भी नहीं करता हूँ, मेरा काम कुछ भी नहीं है, मैं तो केवल साक्षी हूँ। जिस भी गुण के प्रति मेरी आसक्ति होगी वह ही गुण जो है वह प्रकृति में प्रधान होता जाएगा मेरे लिए और मुझसे वैसे ही कर्म कराता जाएगा। तो ये बात जो समझता है वह ही गुणों के परे जा सकता है। तो यही संदेश यहाँ पे श्री कृष्ण का था। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। नमस्ते।